Hello guys, welcome back to my channel. तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पर जो Simla mirch है, मैंने पिछले वीडियो में भी आपको दिखाया था ये पौधे को। आज मैं इनका रिपोर्टिंग करने वाला हूँ। तो एक पौधे को मैं गमले पे लगाऊंगा और जो और दो पौधे होंगे उनको मैं मिट्टी पे लगा के देखूंगा कि कैसा उनमें ग्रोथ आता है। तो गमले में लगाने के लिए मैं यहाँ पे मिट्टी जो ले चुका हूँ, यहाँ पर जो मैंने मिट्टी लिया है उसमें 50% नॉर्मल गार्डन सॉइल है और 50% जो हमारा गोबर की खाद है वो है। और इसको हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं और इसमें लगाएंगे। तो चलो पहले हम इसको मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो poting mix है वो तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने गमला लिया है और ये मिट्टी का गमला है और लगभग आठ से दस इंच का गमला है। पहले हम थोड़ा इसमें पत्थर डाल देंगे, हमारा ड्रेनेज होल को सही रखेगा ये, और पानी जो एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकलने में मदद करेगा। और उसके बाद हम मिट्टी भरेंगे। और एक बात, हम इसमें थोड़ा नीम खली डालेंगे इस तरह से, और उसके बाद हम आधा तक इसमें मिट्टी भर देंगे। रुको, मैं पहले ये पॉलीथीन को निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने पॉलीथीन निकाल लिया है। अब इसको हम अच्छे से यहाँ पे बिठा के चारों तरफ से मिट्टी भर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो Simla mirch का पौधा रेडी हो चुका है। अभी हम इसको पानी देंगे और धूप में रख देंगे। और बाकी जो आप यहाँ पे देख सकते हो ये दो पौधे हैं Simla mirch के, इनको मैं मिट्टी पे डायरेक्टली लगाऊंगा और देखूंगा कितना अच्छा इनमें ग्रोथ आता है और कैसे इनमें जो फ्रूटिंग आता है। तो चलो इनको भी लगा लेते हैं।
तो ये जो पौधे हैं इनको मैं इधर लगाऊंगा। ये जो आप देख सकते हो ये मिर्ची का पौधा है और पीछे आप मेरे गार्डन देख सकते हो और यहाँ पर एक मिर्ची का पौधा है और ये गुलाब का पौधा। तो इसी के पास मैं इनको लगाऊंगा। तो इनको लगाने से पहले मैं थोड़ा ये जो मिट्टी है इनको थोड़ा तैयार कर लेता हूँ। बल्कि ये जो हमारा शिमला मिर्च लगेगा ये थोड़ा ऊंचाई पे लगना चाहिए, मतलब कि उसके नीचे पानी अगर ठहरने लगेगा तो पौधे को दिक्कत होगा। तो चलो पहले हम मिट्टी को थोड़ा ऊंचा कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने शिमला मिर्च का जो पौधा है एक गमले में और दो मिट्टी में लगा दिया है। और ये जो मिट्टी वाला आप देख रहे हो ये लगाने के वक्त मैं आपको दिखा नहीं पाया, लेकिन कोई बात नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ। मतलब कि जितना मैंने देखा है कि शिमला मिर्च जो भी लगाते हैं वो थोड़ा मतलब ऊंचाई पे लगाते हैं, क्योंकि शिमला मिर्च को ज़्यादा पानी अगर दोगे तो फ्रूटिंग नहीं होता है, ठीक है। तो मैंने भी वैसा ही किया है। और यहाँ पे इसके नीचे मैंने गोबर की खाद दिया है और, और नॉर्मल मिट्टी में ही इसको लगा दिया है। और जो इसका ग्रोथ के लिए हम खाद वगैरह ऐड करेंगे वो बाद में देंगे, अभी के लिए हम इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। दो तीन दिन के बाद हम इसमें खाद वगैरह ऐड करेंगे। और ये वाले भी, भी आप देख सकते हो यहाँ पर भी हम खाद वगैरह नहीं डाले हैं। जो हमने मिट्टी मिक्स करके यहाँ पे डाला था वो, वो ही मिट्टी है। और इधर भी हम बाद में खाद वगैरह डालेंगे। तो ये जो पौधा आप देख रहे हो इनका अपडेट मैं जल्दी लाऊंगा, इनका ग्रोथ और इनका जो फ्रूटिंग के बारे में। तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को भी लाइक करना और इस तरह की और भी जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। और मिलते हैं अगले वीडियो में।